दोस्तों, यूनिवर्सिटी व कॉलेज की परीक्षाएँ कब होंगी, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। आप में से बहुत सारे छात्र इस क्वेश्चन का आंसर जानना चाह रहे होंगे कि परीक्षाएँ आखिर कब होंगी। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आप में से बहुत सारे छात्र क्वेश्चन किए हैं, कमेंट किए हैं, अलग अलग सोशल सोशल मीडिया के माध्यम से क्वेश्चन पूछ रहे हैं। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो के जरिए आप सभी को इन्फॉर्मेशन कर दिया जाए कि परीक्षाएँ कब तक कराई जाएंगी, जिससे आप लोग रिलैक्स होकर, ठीक है, एग्जाम की तैयारी करें। क्योंकि मैं आप लोग मानता हूं कि आप लोग कमेंट करते हैं, पूछते हैं कि सर हमारी यूनिवर्सिटी की परीक्षाएं कब होंगी, हमारी क्यों होंगी, हमारी कब होंगी। तो सारे मेरे पास बहुत वर्क रहता है, इसलिए मैं आप लोग रिप्लाई नहीं कर पाया, इसलिए वीडियो बना के आपको इन्फॉर्मेशन कर रहा हूँ। भारत के सभी यूनिवर्सिटी के छात्र जरूर देखेंगे वीडियो के, क्योंकि अभी कुछ ही ऐसी यूनिवर्सिटी है जहाँ पर परीक्षाएँ हो चुकी हैं और कुछ ऐसी यूनिवर्सिटी हैं जिसमें परीक्षाएँ हो रही हैं। तो नाइन्टी फाइव परसेंट अभी जो यूनिवर्सिटी व कॉलेज उसमें परीक्षाएँ अभी नहीं हुई हैं। तो उन परीक्षाएँ कब होंगी, स्कीम कब जारी की जाएगी, टाइम टेबल कब जारी की जाएगी, ये हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जैसे भी एग्जाम की टाइम टेबल आएगी किसी भी यूनिवर्सिटी से, तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। आप सभी को मालूम कि इस समय जो B A, B S C, B com के जो छात्र हैं उनके एग्जाम के फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। आप सभी को मालूम, आपने भी फिल किया होगा। तो एग्जाम के फॉर्म के फिल करने के बाद पंद्रह से बीस दिन बाद ही आप सभी के एग्जाम पे कोई निर्णय लिया जाएगा। तो अभी लगभग लगभग यूनिवर्सिटियों में एग्जाम फॉर्म फिल किया जा रहे हैं और आप सभी को मालूम कि चुनाव होने वाला है, कि चुनाव के पीरियड की वजह से परीक्षाएं डिले हो रही हैं। तो साफ साफ मतलब ये है कि आप सभी की जो परीक्षाएं हैं, ठीक है, वो दस मार्च के बाद स्कीम जारी की जाएगी। समझ लीजिए, भारत के सभी यूनिवर्सिटी के छात्र अब आप एग्जाम की तैयारी करिए। दस मार्च के बाद आप सभी की जो एग्जाम का टाइम टेबल है, एग्जाम की स्कीम है, वो जारी की जाएगी। फिर जारी होने के दस या पंद्रह दिन बाद अलग-अलग यूनिवर्सिटी के अलग-अलग रूल हैं, ठीक है, रूल है। तो जब एग्जाम की स्कीम जारी की जाएगी उसके दस से पंद्रह दिन के बाद आप सभी की परीक्षाएं कंडक्ट कराई जाएंगी। यानी आप लोग ये समझ लीजिए कि आपकी जो परीक्षाएं हैं जहां पर अभी तक नहीं हुई हैं वो पंद्रह मार्च के बाद ही होंगी, क्योंकि दस मार्च के बाद जब निर्णय हो जाएगा तो चार पाँच छः दिन ऐसे लग जाएंगे। तो पंद्रह मार्च के बाद ही एग्जाम की स्कीम जारी की जाएगी, उसके बाद ही परीक्षाएं, ठीक है, परीक्षाओं पर निर्णय हो पाएगा कि परीक्षाएं कौन सी परीक्षा किस डेट पे, यानी पंद्रह मार्च के बाद स्कीम जारी की जाएगी। कुल मिला के लगभग यूनिवर्सिटियों में, जहां तक मेरा जानना है, अस्सी परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट ये जानकारी जो मैं आपको बता दूं हंड्रेड परसेंट ट्रू है। हालांकि कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हो सकती है जो परीक्षाएं थोड़ा आगे पीछे करा दे, लेकिन मार्च के बाद ही आप सभी, यानी कि पंद्रह मार्च के बाद ही स्कीम जारी की जाएगी। फिर आप सभी की परीक्षाएं वो हो सकती हैं, वो चाहे सोलह मार्च से हो, चाहे सत्रह मार्च से हो, चाहे बीस मार्च से हो, चाहे इक्कीस मार्च से हो, ये अलग अलग यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है। तो ये रही जानकारी, मेन पॉइंट। तो आप लोग अब एग्जाम की तैयारी करिए। जैसे फिलहाल कोई यूनिवर्सिटी जल्दी एग्जाम की स्कीम जारी करता है, टाइम टेबल जारी करता है, कुछ भी करता है, तो हम आपको पल पल की अपडेट देते रहेंगे। इसलिए आप अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा और साथ साथ में Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा। जैसे भी कोई अपडेट आएगी हम आपको इन्फॉर्मेशन करेंगे।
दस मार्च तक आप लोग परीक्षा के बारे में सोच लीजिए, परीक्षाएं दस मार्च तक किसी भी हर हाल में होंगी नहीं। अगर कोई यूनिवर्सिटी बीच में टपक पड़ती है परीक्षा कराने पे तो हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे। ये रही आज की मुख्य अपडेट जो कि आपको जानना जरूरी था, क्योंकि आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी नई अपडेट के साथ, कोई भी आएगी हम आपको इन्फॉर्मेशन करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।